Hello everyone, welcome back to my YouTube channel mindwave classes. इस वीडियो में 24 फरवरी 2024 का शिफ्ट फोर्थ का questions paper cover करेंगे और आपको ऑल questions paper चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट बना हुआ है। सबसे पहले पार्ट फर्स्ट में रीजनिंग के 20 questions cover करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, दिए गए विकल्पों में से निम्नलिखित श्रृंखला से लुप्त संख्या का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिए सीरीज दी गई है, तो 30 से 28 हुआ अर्थात माइनस दो किया, 28 से 24 हुआ माइनस चार, फिर 24 16 हुआ तो माइनस आठ, देखिए डबल कर रहा दो दूनी चार दूनी आठ, फिर यहाँ पर देखिए 16 माइनस करेंगे तो जीरो आएगा, फिर 16 का डबल 32 होता है तो शून्य में 32 माइनस करने पर माइनस बत्तीस फाइंड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अक्षरों के कौन से एक समूह को दी गई अक्षर श्रृंखला के रिक्त स्थानों में क्रमिक रूप से रखने पर श्रृंखला पूरी हो जाएगी। सबसे पहले यहाँ पर देखिएगा बी यहाँ पर डबल सी होगा, अर्थात एक सी और लेंगे, फिर एक ग्रुप बना लेंगे, फिर बी ट्रिपल सी है, देखिए इसके बाद ग्रुप बनेगा अगला, बी के बाद चार सी हो गए, सी में वृद्धि हो रही है, फिर इस, ये ग्रुप बन जाएगा, फिर एक बी यहाँ पर आएगा, फिर इसके बाद देखिए पाँच सी है, अर्थात आंसर होगा ट्रिपल सी और बी, इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से उस आकृति का चयन कीजिए जिसे प्रश्न चिन्ह के स्थान पर रखा जा सकता है। यहाँ पर देखिएगा ये जो तीर है एक एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रही है 90 डिग्री। अब यहाँ पर आ गई, फिर तीर देखिए यहाँ पर आ गई, और यहाँ पर देखिए एक त्रिभुज की वृद्धि हुई, फिर यहाँ पर दो त्रिभुज की वृद्धि हुई, अगले में तीन त्रिभुज की वृद्धि होगी। और यहाँ पर देखिएगा ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन जब चलेंगे तो तीर यहाँ पर आ जाएगा और बाकी तीन त्रिभुज होंगे। तो ये विकल्प का सहारा लेते हुए आप देखेंगे इसका विकल्प नंबर फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे एक श्रृंखला दी गई है जिसमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो श्रृंखला को पूरा करेगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए सीरीज का फर्स्ट लेटर पी है, तो अर्थात सोलह, सोलह से बीस हुआ चार, सोलह चार बीस, बीस चार चौबीस और चौबीस चार अट्ठाईस अर्थात बी, और इसमें चार पुनः प्लस करेंगे तो दो चार छः अर्थात एफ होगा, यहाँ पर फर्स्ट लेटर एफ होगा। सेकेंड लेटर देखिए यहाँ पर तेरह चार सत्रह, चार प्लस किया, सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस चार पच्चीस और पच्चीस चार उनतीस होता, अर्थात उनतीस का मतलब सी आएगा वाई में चार प्लस करने पर। थर्ड लेटर में भी चार प्लस करेंगे, चौदह चार अठारह, चार बाईस, चार छब्बीस और फिर चार ऐड करेंगे तो यहाँ पर डी आएगा। तो देखिए एफ सी डी एक ही ऑप्शन में है, लेकिन आगे जे पे जे आएगा। देखिए बीस चार चौबीस, चौबीस में चार जोड़ेंगे तो अट्ठाईस अर्थात दो, दो चार छः, छः चार दस, यहाँ पर जे आएगा। चार चार प्लस करके आपको फाइंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए दो समीकरण दिए गए हैं और एक समीकरण तीसरा इसकी वैल्यू फाइंड करना है। और ये यहाँ पर देखिए उचित चिन्हों का प्रयोग करते हुए देखिए ए बी सी की जगह उचित चिन्हों का प्रयोग करना, तो बी की जगह मल्टीप्लाई, ए की जगह प्लस और सी की जगह माइनस, तब 115 प्राप्त होगा। इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर अठारह पंचे नब्बे और नब्बे में पैंतीस जोड़ेंगे तो यहाँ पर 125, 125 में 10 माइनस करेंगे 115 होगा। सेम प्रोसेस इस वाले समीकरण में भी लगी है। अगले में भी देखिए बी की जगह मल्टीप्लाई, ए की जगह प्लस का सिंबल, सी की जगह माइनस। अब इनको आपस मल्टीप्लाई करेंगे तो चार पंचे बीस, बीस आठ अट्ठाईस, अट्ठाईस में नौ घटाएंगे तो यहाँ पर होगा उन्नीस। तो इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई आकृति के उस सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन कीजिए जो दर्पण यमयन को उस आकृति के दाईं ओर रखने पर बनेगा। यहाँ पर देखिए दर्पण प्रतिबिंब हमेशा राइट टू लेफ्ट आकृति यहाँ पर चेंज होती है, अर्थात राइट वाला हिस्सा लेफ्ट तरफ आएगा, लेफ्ट वाला राइट तरफ। तो इस आकृति का देखिए विकल्प का सहारा लेंगे तो इसका विकल्प सेकंड करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित कूट भाषा में कैरेट को इक्यासी लिखा जाता है, ब्रोकली को पचासी लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में मशरूम को कैसे लिखा जाएगा? पहले तीनों शब्द लिख लें। फर्स्ट शब्द कैरेट में देखिए प्रत्येक लेटर का क्रमांकित मान पहले लिखेंगे तो ये तीन, एक, अठारह, अठारह, पंद्रह, बीस। अब क्रमांकित मान को आप ऐड करेंगे तो जब यहाँ पर जोड़ेंगे तो वैल्यू प्राप्त होगी पचहत्तर। पचहत्तर के बाद यहाँ पर देखिए छः लीटर हैं टोटल कैरेट में, तो प्लस छः और कर देंगे तो ये इक्यासी प्राप्त होगा। फिर नेक्स्ट इसमें भी देखिए क्रमांकित मान लिखते हैं तो दो, अठारह, पंद्रह, तीन, तीन, पंद्रह, बारह, नौ। अब इस क्रमांकित मान को आपको सभी को ऐड कर देना है, तो यहाँ पर जब ऐड करेंगे तो यहाँ वैल्यू प्राप्त होगी सतहत्तर। अब लेकिन यहाँ पर लेटर है टोटल चार, चार, आठ, आठ लेटर है, इसलिए प्लस आठ और करेंगे तो सतहत्तर आठ होता है पचासी। सेम यहाँ पर देखिए क्रमांकित मान लिखेंगे तेरह, इक्कीस, उन्नीस, आठ, यहाँ पर अठारह, पंद्रह, पंद्रह और तेरह। अब ये सभी क्रमांकित मान को आपको प्लस कर लेना है, तो जब आप प्लस करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू फाइंड होगी 122, लेकिन यहाँ पर अक्षर है टोटल आठ, तो आठ और ऐड कर देंगे अक्षरों की संख्या, तो 122 और 8 130 होता है। यही इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगी? सबसे पहले यहाँ पर सीरीज में देखेंगे तो जब भी एक छोट सब छोटी संख्या फिर बड़ी संख्या फिर छोटी बड़ी लिखी हो तो हमेशा अल्टरनेट चलते हैं, मतलब फर्स्ट से थर्ड में चलेंगे। देखिए एक माइनस किया है, फिर थर्ड से यहाँ पर फिफ्थ में जाएंगे तो माइनस एक किया है, तो यहाँ पर देखिए इसी तरह सेम यहाँ पर भी सेकंड से फोर्थ में जाएंगे, फिर फोर्थ से सिक्स में जाएंगे, तो देखिए यहाँ पर प्लस वन कर रहा है तो यहाँ भी प्लस वन ही किया होगा तो तिरालीस होगा, यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह तिरालीस होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच मित्र पी बी सी जी और एच एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं। पहले पांच मित्रों की यहाँ सिटिंग पोजीशन बना लेते हैं, तो चार की सिटिंग पोजीशन इस प्रकार होगी, ये पांचवा यहाँ पर बैठा लेते हैं। अब ये देखिए केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं। कह रहा बी सी के ठीक बाईं ओर बैठा, तो सी को यदि यहाँ बैठाते हैं तो ये बायां होगा, बी सी के ठीक बाईं ओर बैठा है। फिर आगे देखिए जी सी का निकटतम पड़ोसी नहीं है, तो जी को आपको यहाँ पर नहीं बैठाना है। तो आगे देखिए इस लाइन को अभी छोड़ देते हैं। फिर कह रहा है एच पी के दाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, तो देखिए यहाँ पर यदि पी को बैठाएं तो इसके दाईं ओर दूसरा पहला छोड़ करके दूसरा यहाँ पर होगा, तो यहाँ पर एच को बैठाएंगे और जी को यहाँ पर बैठा देते हैं क्योंकि सी का निकटतम पड़ोसी नहीं है। तो आगे अब देखिए यहाँ पर जी है, अब देखिए पी के ठीक दाईं ओर कौन बैठा है, तो ये पी के ठीक दाईं ओर बैठा है, देखिए G, option number first correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई आकृति के उस सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन कीजिए जो दर्पण एम एन को उस आकृति के दाईं ओर रखने पर बनेगा। यहाँ पर देखिएगा दर्पण प्रतिबिंब में हमेशा राइट टू लेफ्ट आकृति चेंज होती है। अभी पिछले क्वेश्चन में यहाँ पर देखे गए हैं। तो यहाँ पर देखिए राइट वाला हिस्सा लेफ्ट तरफ जाएगा, लेफ्ट वाला हिस्सा राइट तरफ आएगा। तो आप ऑप्शन का सहारा लेंगे। ये पिछले क्वेश्चन में जस्ट दर्पण प्रतिबिंब अभी पूछा गया है। ऑप्शन नंबर इसका थर्ड करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षरों का चयन कीजिए। यहाँ पर देखेंगे इन दो शब्दों का आपस में जो संबंध है वही होगा तीसरे का चौथे से। तो देखिए यहाँ फर्स्ट लेटर देखेंगे बारह से ग्यारह हुआ अर्थात माइनस वन किया है। यहाँ पर पच्चीस से बाईस हुआ तो माइनस तीन किया है। सेम यहाँ पर भी फर्स्ट लेटर में माइनस वन, सेकंड लेटर में माइनस तीन, तो जे में वन माइनस करेंगे तो यहाँ पर आई आएगा और तेईस में तीन घटाएंगे तो बीस अर्थात टी होगा। तो I T इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से उस आकृति का चयन कीजिए जिसे प्रश्न चिन्ह के स्थान पर रखा जा सकता है। यहाँ पर देखिए आकृति देखेंगे तो ये आकृति क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रही है और एक लेटर यहाँ पर बढ़ रहा है। देखिए यहाँ पर चार लेटर थे तो फर्स्ट में यहाँ पर देखिए चार लेटर है, तो सेकंड में देखेंगे तो यहाँ पर एक लेटर यहाँ पर बढ़ गया के। फिर इसी तरह आगे जाएंगे तो एक लेटर यल बढ़ गया। बाकी ये, ए, आपको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही घुमाना है आकृति को। अब नेक्स्ट में जाएंगे तो एक लेटर और बढ़ जाएगा, लेकिन डायरेक्शन सेम रहेगा और ये लेटर भी, भी ज्यों का त्यों उसी तरह लिखे लिखना है। तो यहाँ पर देखिए यल के बाद एक लेटर बढ़ जाएगा, तो आप विकल्प का सहारा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए विकल्प नंबर इसका थर्ड सेकंड करेक्ट है। यहाँ पर टी यहाँ पर एक लेटर बढ़ गया, बाकी लेटर ज्यों का त्यों उसी डायरेक्शन में लिखे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पांच सहकर्मी एमा, एथन, ग्रेस, हन्ना और इसाक एक वृत्ताकार मेज पर केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं। सबसे पहले यहाँ पर पांच मित्रों की सिटिंग पोजीशन बना लेते हैं। तो चार की यहाँ पर ये फिक्स होती है, पांचवा यहाँ पर बैठाएंगे। अब यहाँ पर देखिए कह रहा है कि हन्ना एमा और ग्रेस के बीच में बैठी है, तो यहाँ पर हन्ना को बैठा देते हैं और एमा और ग्रेस के बीच में बैठी तो एमा को यहाँ पर बैठाते हैं और यहाँ पर बैठा देते हैं ग्रेस को, सॉरी यहाँ पर ग्रेस है। नेक्स्ट आगे पढ़ेंगे, ईसाक एथन के दाईं ओर बैठा है, तो इस लाइन को भी छोड़ देते हैं। फिर आगे देखिएगा एथन और एमा पड़ोसी नहीं है, तो एमा के बगल में यहाँ पर एथन नहीं बैठाएंगे तो एथन को बैठा देते हैं इधर। अब यहाँ पर जब एथन बैठाएंगे तो कह रहा है कि ईसाक एथन के ठीक दाईं ओर बैठा, तो एथन के दाईं ओर ईसाक अर्थात ईसाक को यहाँ पर बैठा देते हैं। लास्ट में देखिए ग्रेस के ठीक बाईं ओर कौन बैठा है या बैठी है, तो ग्रेस के बाईं ओर देखे तो हन्ना, तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए शब्दों को अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। यहाँ पर देखिएगा प्रत्येक शब्द में पहले फर्स्ट लेटर देखेंगे तो यहाँ पर बी है, बी पहले आता है तो अर्थात दो नंबर का पहले आएगा शब्द, फिर इसके बाद सी आता है तो इसके बाद एक नंबर का आएगा, फिर इसके बाद आता है एल अर्थात चार नंबर का आएगा, फिर इसके बाद क्रम से आता है एस अर्थात पाँच नंबर, फिर इसके बाद आएगा टी तो अर्थात थर्ड नंबर, तीन नंबर। यही क्रम होगा जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए दो कथन दिए गए हैं, साथ में दो निष्कर्ष दिए गए हैं, आपको पता करना है कौन से निष्कर्ष कथनों का अनुसरण करते हैं। तो कथन नंबर फर्स्ट है, कोई लाल काला नहीं है। तो कोई लाल काला नहीं तो ये दूर दूर बनाएंगे, ये फर्स्ट डायग्राम लाल को इंडिकेट करेगा, सेकंड काला को। फिर इसके बाद कह रहा है कि कोई चूहा काला नहीं है, तो यहाँ पर चूहा को भी दूर बना लेंगे, या कोई चूहा काला नहीं है। तो यहाँ पर देखिए इनमें कोई कनेक्शन नहीं है, लेकिन लाल और चूहा का कनेक्शन हो सकता है। अब देखिए इन निष्कर्ष देखेंगे, कह रहा कि कुछ चूहे लाल नहीं है। यहाँ पर देखिए कुछ चूहे लाल नहीं है, जबकि यहाँ पर लाल और चूहे में कोई कनेक्शन नहीं है, कोई चूहा लाल नहीं है, इसलिए पहला गलत है निष्कर्ष। नेक्स्ट देखिएगा, कुछ लाल काले हैं, तो यहाँ पर देखिए लाल और काला में आपस में कोई कनेक्शन नहीं है, तो ये भी गलत है, अर्थात दोनों निष्कर्ष गलत है। यहाँ पर देखिएगा विकल्प का सहारा लेंगे, विकल्प थर्ड करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से किन दो चिन्हों को आपस में बदलने पर निम्नलिखित समीकरण सही होगा। तो यहाँ पर देखिएगा विकल्प का सहारा लेते हुए गुणा और इक्वल को आपस में बदल देते हैं, तो इक्वल की जगह गुणे का सिंबल होगा और गुणा की जगह यहाँ पर इक्वल का सिंबल आएगा। तो देखिए इसको पुनः लिख लेते हैं, दस इंटू तीन, यहाँ पर लिखा है दस गुणे तीन, फिर डिवाइड बाई यहाँ पर टू है तो डिवाइड बाई टू लिख लेंगे, फिर माइनस फाइव, फिर प्लस वन, यहाँ पर प्लस वन है, इक्वल ग्यारह। अब यहाँ पर देखिए ग्यारह प्राप्त होना चाहिए, तो इसको सॉल्व करते हैं, दो एक कम दो, दो पंचे दस, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह में पाँच घटाएंगे दस, दस प्लस एक जोड़ेंगे तो ग्यारह प्राप्त हो जाएगा। तो अतः विकल्प फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लड़की की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए रेखा ने कहा, तो देखिए यहाँ पर रेखा लिख लेते हैं बाएं साइड और लड़की को लिख लेंगे यहाँ पर दाएं तरफ। अब देखिए इन्वर्टेड कॉमा में क्या लिखा है, वह मेरे भाई के पिता की बेटी है, अर्थात ये जो लड़की है रेखा के भाई के पिता की बेटी है। तो रेखा के भाई के पिता अर्थात रेखा के भी पिता होंगे और इसी की पुत्री है, अर्थात यहाँ पर आ जाएगी ये लड़की। तो ये तीनों भाई बहन होंगे आपस में। तो कह रहा कि उस लड़की का रेखा से क्या संबंध है, तो बहन होगी, ये लड़की रेखा की बहन होगी। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर युग्म का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिएगा फर्स्ट दो शब्दों में आपस में जो संबंध है वही संबंध आपको पेयर से सर्च करना है विकल्प से। देखिए यहाँ फर्स्ट लेटर देखेंगे तो यहाँ छः से दो हो गया, अर्थात माइनस चार किया है। फिर यहाँ पर देखिए सी है, सी में चार घटाएंगे तब वाई होगा, तो माइनस चार यहाँ भी किया है। सत्रह से तेरह हुआ, अर्थात माइनस चार यहाँ भी किया है। तो प्रत्येक लेटर माइनस चार किया। तो यहाँ पर भी देखिए ए में माइनस चार करेंगे तो डब्लू प्राप्त होगा, एम में माइनस चार करेंगे तो यहाँ पर आई होगा, अर्थात नौ चार तेरह, सात में माइनस चार करेंगे तो तीन प्राप्त होगा। तो ऑप्शन थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दर्शाए गए अनुसार एक कागज को मोड़कर काटा जाता है, खोले जाने पर यह कैसा दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए पहले कागज को ऐसे मोड़ेंगे इस कागज को, फिर यहाँ पर देखिए एक हाफ सर्किल बना दिया, तो जब ओपन करेंगे तो यहाँ पर भी सर्किल बन जाएगा, अर्थात इस टाइप का डायग्राम दिखेगा। यहाँ पर देखिएगा इसका विकल्प का सहारा लेते हुए विकल्प फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित कोड भाषा में लेफ्ट को J J C D R one लिखा जाता है, राइट को P G E F R one लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा में स्ट्रेट को कैसे लिखा जाएगा? यहाँ पर देखिए फर्स्ट सब पहले लिख लेते हैं तीनों सब। फर्स्ट सब देखिए यहाँ पर लेफ्ट लिखा है, तो इसमें पहले फर्स्ट लेटर देखें तो बारह से दस हुआ अर्थात माइनस टू किया है। यहाँ पर पाँच से तीन हो गया तो माइनस टू किया है। फिर यहाँ पर छः से चार हुआ तो माइनस टू किया है और बीस से अठारह हुआ तो माइनस टू किया है और यहाँ पर वन यहाँ पर लिख दिया है साथ में। यहाँ पर भी देखिए अठारह में दो घटाएंगे तो सोलह, नौ में दो घटाएंगे तो यहाँ सात है, फिर सात में दो घटाएंगे तो पाँच होगा, फिर यहाँ पर आठ में दो घटाएंगे तो यहाँ पर छः प्राप्त होगा और बीस में दो घटाएंगे तो यहाँ पर अठारह और देखिए एक को यहाँ पर रिपीट कर दिया है। अब यहाँ पर भी माइनस दो प्रत्येक लेटर में आपको कर लेना है माइनस दो और इसके बाद यहाँ पर दो लिखेंगे क्योंकि एक के बाद दो आता है। तो देखिए उन्नीस में दो घटाएंगे तो सत्रह होगा, फिर इसके बाद बीस में दो घटाएंगे तो यहाँ पर सोलह सॉरी अठारह होगा अर्थात आर आएगा। और विकल्प का सहारा लें तो यहाँ पर देखिए विकल्प नंबर सेकंड ही करेक्ट होगा क्योंकि यहाँ पर तो दो ही लिखेंगे और ये दिया हुआ है एक ही इसमें है क्यू आर पी वाई जो का तो यहाँ पर लिख देते हैं जी ई एफ आर और यहाँ पर टू आएगा। तो आप दो दो माइनस कर देंगे प्रत्येक लेटर में और साथ में दो यहाँ पर लिखेंगे, एक के बाद अब दो आएगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ से जीके के ट्वेंटी क्वेश्चंस कवर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, डॉक्यूमेंट्री फिल्म बांसुरी गुरु निम्नलिखित में से किस भारतीय संगीतकार के जीवन पर आधारित थी? करेक्ट आंसर है हरीश प्रसाद चौरसिया, ये बांसुरी वादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म संसद को संबोधित किया था? करेक्ट आंसर है स्वामी विवेकानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून 2023 तक नागरिकों को उनके घरों से कानूनी सहायता प्राप्त करने के लिए बहुभाषी भारत कानूनी ऐप कानूनी हेल्पलाइन लाइन किसने लॉन्च की? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ न्यायमूर्ति एम एन वेंकटचलैया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैंक दर में कमी मुद्रा पूर्ति में रिक्त स्थान कर सकती है, तो करेक्ट आंसर है वृद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन, भरतनाट्यम के लिए 2009 में पद्म भूषण जीतने वाले जोड़े निम्नलिखित अर्थात रिक्त स्थान है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड वन्यदिल पुदिया बीटिल धनंजयन और शांता धनंजयन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य का संबंध कथक से है? करेक्ट आंसर है first Uttar Pradesh. Next question, free throw रिक्त स्थान का खेल शब्द है। करेक्ट आंसर है बास्केटबॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रीलंका भारत से पाक जल डमरू मध्य और रिक्त स्थान द्वारा निर्मित समुद्र के एक संकीर्ण चैनल द्वारा अलग होता है। करेक्ट आंसर है मन्नार की खाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना ने अपना लक्षित विकास हासिल किया? करेक्ट आंसर है आठवीं पंचवर्षीय योजना। Next question, central banking awards 2023 में 2023 के लिए गवर्नर ऑफ द ईयर किसे चुना गया? करेक्ट आंसर है शक्तिकांत दास को। नेक्स्ट क्वेश्चन, केरल का पारंपरिक उत्सव कौन सा है? करेक्ट आंसर है ओणम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार हीलियम का परमाणु क्रमांक क्या है? करेक्ट आंसर है दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द क्रिकेट से संबंधित नहीं है? करेक्ट आंसर है आप सेकंड, ड्रिबलिंग, ये क्रिकेट से संबंधित नहीं है। देखिए ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट होगा, केवल दो। रन ये क्रिकेट से संबंधित शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन चंद्रगुप्त प्रथम की पत्नी है? करेक्ट आंसर है कुमार देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत अपनी लगभग रिक्त स्थान भूमि सीमा अफगानिस्तान के साथ साझा करता है। करेक्ट आंसर है 106 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए फर्स्ट निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर, सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना और हिंसा का त्याग करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैधानिक तरलता अनुपात क्या है? तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन फोर्थ करेक्ट है, यह जमाओं का वह प्रतिशत है जो किसी बैंक में अल्पकाल में तरल रूप में रखना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन रिक्त स्थान द्वारा निर्धारित किया जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर्थ, भारत की संसद द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने दूसरे एशियाई खेलों की मेजबानी किस वर्ष की थी? करेक्ट आंसर है उन्नीस सौ बयासी में। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने 2023 में रिक्त स्थान की अवधि के लिए तेरह हजार करोड़ रुपए के वित्तीय परिव्यय के साथ एक नई केंद्रीय क्षेत्र परियोजना पीएम विश्वकर्मा को मंजूरी दी। करेक्ट आंसर है पाँच वर्ष के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ से देखिए ट्वेंटी क्वेश्चन मैथ्स के कवर करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, अनिल अपनी आय का तीस प्रतिशत एक स्कूल को दान करता है और शेष का सत्तर प्रतिशत अपने बैंक में जमा करता है। यदि उसके पास अभी भी सत्तानवे सौ पैंसठ रुपये है तो अनिल की आय कितनी है? देखिए आय मान लेते हैं कि यक्स रुपये है। अब यहाँ पर देखिए पहले यक्स आय का तीस परसेंट स्कूल को दान कर देता है तो बचेगा सत्तर परसेंट, तो लिखेंगे सत्तर बटे सौ। फिर देखिए शेष का सत्तर प्रतिशत अपने बैंक में जमा कर देता है तो सत्तर परसेंट घटा देंगे सौ में तो तीस प्रतिशत बचेगा, तो यहाँ लिखेंगे तीस बटे सौ, तीस परसेंट की वैल्यू। और ये शेष अभी भी बचा है उसके पास संतानवे सौ पैंसठ। आपको यक्स की वैल्यू फाइंड करना है। तो देखिए पहले जीरो जीरो कैंसिल आउट कर लेते हैं, सात से सात एक कम सात, यहाँ पर देखिए सात एक कम सात, फिर दो सत्ताईस हुआ तो सात त्रिक इक्कीस, फिर छः छियासठ हुआ, सात नहीं तिरसठ, तीन पैंतीस हुआ, सात पना पैंतीस, फिर तीन से कैंसिल आउट करते हैं, तीन एक कम तीन, यहाँ पर देखिए तीन चौक बारह, फिर एक उन्नीस हुआ तो तीन छंग अठारह, फिर एक पंद्रह हुआ, तीन पचे पंद्रह, तो चार सौ पैंसठ और सौ को गुणा कर देंगे तो यहाँ पर यक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो यक्स सौ से गुणा करने पर छियालीस हज़ार पाँच सौ आय हो जाएगी। इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का अंकित मूल्य पच्चीस रुपये और विक्रय मूल्य दो हज़ार रुपये है तो छूट का प्रतिशत कितना है? तो यहाँ पर देखिए अंकित मूल्य अर्थात मार्केट प्राइस पच्चीस सौ रुपये है और सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य दिया है दो हज़ार। पहले रेशियो बना लेते हैं एमपी और एसपी का, तो डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट, पाँच पचम पच्चीस, पाँच चौक बीस। तो देखिए अब यहाँ पर छूट दे रहा है एक का, और लेकिन परसेंट में फाइंड करना है तो एक की छूट हमेशा अंकित मूल्य पर होती है, तो अंकित मूल्य की वैल्यू पाँच है तो पाँच नीचे लिखेंगे और इंटू करेंगे हंड्रेड, तो पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस, यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट की छूट होगी, परसेंट में फाइंड करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक शर्ट का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य का दुगना है, तो यहाँ पर अंकित मूल्य अर्थात मार्केट प्राइस और क्रय मूल्य का अर्थात सीपी, यहाँ पर कॉस्ट प्राइस। तो सीपी यदि सौ लिखते हैं तो एमपी हो जाएगा दो सौ, क्योंकि अंकित मूल्य क्रय मूल्य का दुगना है। अब कह रहा है बीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त करने के लिए, तो यदि बीस परसेंट का लाभ हमेशा सीपी पर होता है तो एसपी हो जाएगा एक सौ बीस, यहाँ पर एक सौ बीस हो जाएगा एसपी। अब कह रहा है कि छूट कितना देना हो चाहिए, तो छूट हमेशा एमपी पर होता है, तो एमपी सौ है अर्थात क्रय मूल्य सॉरी अंकित मूल्य सौ दो सौ है और यहाँ पर विक्रय मूल्य एक सौ बीस है, तो यहाँ पर देखिए छूट कितने का दे रहा है, तो यहाँ पर अस्सी का छूट दे रहा है, लेकिन प्रतिशत में फाइंड करना है तो अस्सी ऊपर लिखेंगे और अंकित मूल्य पर हमेशा छूट दिया जाता है तो अंकित मूल्य की वैल्यू नीचे लिखेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड, ये इस तरह से छूट का प्रतिशत फाइंड होगा। तो जीरो जीरो पहले कैंसिल आउट कर दे हैं, सॉरी यहाँ से डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट, दो एक कम दो, चालीस दूनी अस्सी, तो अर्थात चालीस परसेंट की छूट हो जाएगी। तो इसका विकल्प थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि p अनुपात q बराबर छः अनुपात पाँच है तो six p plus five q अनुपात six p minus five q का मान कितना होगा। देखिए p की वैल्यू छः और q की वैल्यू पाँच आपको पुट कर देना है, तो p की जगह छः, q की जगह पाँच, यहाँ p की जगह छः, q की जगह पाँच, तो देखिए छः छः छत्तीस और पाँच पचम पच्चीस, छत्तीस पच्चीस इक्यावन होता है, सॉरी यहाँ पर इकसठ होगा, छत्तीस और पच्चीस अनुपात में यहाँ पर देखिए यहाँ पर छत्तीस और पच्चीस घटाएंगे तो ग्यारह वैल्यू बचेगी, तो इकसठ अनुपात ग्यारह एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी संख्या में अट्ठाईस प्रतिशत की वृद्धि करने पर परिणाम तीन सौ बीस प्राप्त होता तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पर अट्ठाईस परसेंट की वृद्धि करेंगे तो वैल्यू हो जाएगी एक सौ अट्ठाईस परसेंट, सौ में अट्ठाईस जोड़ेंगे और ये बराबर दिया है तीन सौ बीस। अब संख्या फाइंड करना तो संख्या हमेशा सौ परसेंट होती है, एक सौ अट्ठाईस परसेंट की वैल्यू आपके सामने दी हुई है, आपको सौ परसेंट की वैल्यू फाइंड करना है। तो देखिए बत्तीस से कैंसिल आउट करेंगे, बत्तीस दाम तीन सौ बीस और बत्तीस चौको होता है एक सौ अट्ठाईस। अब देखिए चार से सौ बनाना तो पच्चीस का गुणा करेंगे तो यहाँ पर भी पच्चीस का मल्टीप्लाई करेंगे तो पच्चीस दाम दो सौ पचास, अर्थात वो संख्या दो सौ पचास होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि x बराबर तीन बटे आठ वाई और y बराबर तीन बटे चार जेड है तो x अनुपात y अनुपात z का मान कितना होगा। यहाँ पर देखिए y को जब x के बटे में ले आएंगे तो x और y का रेशियो यहाँ पर बन जाएगा x अनुपात y, यहाँ पर बनेगा तीन अनुपात आठ, तीन बटे आठ को लिख सकते हैं तीन अनुपात आठ। इसी प्रकार जेड को वाई के बटे में ले आएंगे तो वाई अनुपात जेड बनेगा। यहाँ पर देखिए वैल्यू दिया हुआ तीन बटे चार अर्थात तीन अनुपात चार। अब आपको सम्मिलित अनुपात एक्स वाई जेड का निकालना है तो यहाँ पर एक्स वाई जेड लिख लेंगे पहले। अब एक्स वाई का अनुपात में दिया तीन अनुपात आठ तो यहाँ लिखेंगे तीन अनुपात आठ, और वाई और जेड का दिया हुआ है यहाँ पर देखिए तीन अनुपात चार, तो वाई और जेड के नीचे यहाँ पर लिखेंगे तीन अनुपात चार। अब डायरेक्ट इसको फाइंड कर लेते हैं तो देखिए एक्स की वैल्यू जब फाइंड करना तो तीन इंटू तीन, तीन तरह का नौ गुणा करेंगे। वाई का फाइंड करना तो सीधा मल्टीप्लाई करेंगे आठ त्रिक चौबीस, और जब जेड का फाइंड करना होगा तो ये तिर्यक गुणा करेंगे आठ और चार का तो आठ चौक बत्तीस, तो यही इसका अनुपात बन जाएगा नौ अनुपात चौबीस अनुपात बत्तीस एक्स वाई जेड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच क्रमागत विषम संख्याओं का औसत इक्कीस है तो इन पांच संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। अब देखिए यहाँ पर औसत इक्कीस दिया है तो ये बीच की संख्या इक्कीस हो जाएगी। अब दो इधर की लिखेंगे और दो बाद की, तो विषम संख्याएं हैं तो यहाँ पर इक्कीस के बाद होता है तेईस और इसके बाद होता है पच्चीस, सबसे बड़ी पच्चीस होगी। यहाँ पर ऑप्शन सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साठ मीटर लंबे एक बिजली के तार को पाँच पाँच मीटर के बराबर खंडों में काटा जाता है तो खंडों की संख्या कितनी होगी। यहाँ पर देखिए साठ मीटर टोटल है, पाँच पाँच के खंड बनाना है तो बारह बार जाएगा विभाजित होगा, अर्थात खंडों की संख्या बारह होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिछले साल नील ने दो घड़ियां खरीदी, इस साल उसने पंद्रह हजार रुपये प्रति घड़ी की दर से दोनों घड़ियां बेच दी। यहाँ पर देखिए दो घड़ी का विक्रय मूल्य यहाँ पर समान है। एक घड़ी पर उसे पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ, दूसरी घड़ी पर उसे एक्स परसेंट की हानि हुई और टोटल हानि उसमें दो हज़ार रुपये की हुई, तो एक्स का मान कितना होगा। ऑप्शन का सहारा लेंगे। पहले देखिए फर्स्ट में पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ था तो फर्स्ट घड़ी जब बेचा तो सौ मान लेते हैं कि सौ क्रय मूल्य है, पच्चीस परसेंट का लाभ होगा तो विक्रय मूल्य हो जाएगा एक सौ पच्चीस। रेशियो बनाएंगे तो पच्चीस चौको सौ, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, अर्थात सी पी एस पी का रेशियो बनेगा यहाँ पर चार अनुपात पाँच। ये हो जाएगा सी पी और यहाँ पर ये एस पी होगा। फिर आगे सेकेंड घड़ी में यहाँ पर देखिए कह रहा कि दूसरी घड़ी पर एक्स परसेंट की हानि हुई तो ऑप्शन का सहारा लेंगे, मान लेते हैं पच्चीस परसेंट की हानि हुई तो सौ की यहाँ पर घड़ी थी तो पचहत्तर में बिकेगी, तो यहाँ पर रेशियो फाइंड करेंगे पच्चीस से पच्चीस चौको सौ और पच्चीस तिहाई पचहत्तर, कैंसिल आउट करने पर ये बनेगा चार अनुपात तीन। लेकिन यहाँ पर प्रश्न में देखिए घड़ी का विक्रय मूल्य दोनों घड़ी का समान है, तो यहाँ पर विक्रय मूल्य पाँच है, यहाँ पर तीन है, तो इसको इक्वल करेंगे तो तीन का गुणा कर देंगे इन दोनों में, तो देखिए नया रेशियो बनेगा तीन चौक बारह और तीन पचे पंद्रह, और फिर इसमें यहाँ पर दोनों से मल्टीप्लाई करना है और पाँच का गुणा कर देंगे यहाँ पर देखिए इन दोनों के साथ, पाँच चौक बीस, यहाँ पर सी पी बीस होगा, पाँच तेईस पंद्रह एस पी होगा। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर विक्रय मूल्य समान हो गया, ये सी पी है दोनों का और ये एस पी है दोनों घड़ियों का, तो जब विक्रय मूल्य यहाँ पर समान हो गया। अब यहाँ पर टोटल सी पी बीस और बारह जोड़ेंगे तो बत्तीस हो रहा है और टोटल एस पी यहाँ पर हो रहा है पंद्रह पंद्रह तीस, तो देखिए बत्तीस में खरीद के तीस में बेचा अर्थात दो की हानि हुई। लेकिन यहाँ पर दिया है कि दोनों घड़ियों का प्रत्येक का विक्रय मूल्य पंद्रह हज़ार रुपये है तो टोटल तीस हज़ार विक्रय मूल्य होगा। अब यहाँ पर अनुपात में दिया है टोटल विक्रय मूल्य तीस, तो यहाँ पर देखिए तीस अनुपात की वैल्यू लिखेंगे तीस हज़ार के बराबर। तो यहीं से एक अनुपात की फाइंड करेंगे, ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल आउट, तीन एक कम तीन, यहाँ भी तीन एक कम तीन, एक अनुपात की वैल्यू एक हज़ार। तो दो अनुपात हानि देखिए यहाँ पर दो अनुपात की हो रही, तो दो अनुपात की जब निकालेंगे तो दो इंटू एक हज़ार करेंगे तो टोटल हानि हो जाएगी दो हज़ार की, जो कि प्रश्न में दिया हुआ है यहाँ पर टोटल हानि दो हज़ार रुपये है। तो ये इससे आप ऑप्शन का सहारा लेंगे तो इससे आप फाइंड कर पाएंगे कि पच्चीस परसेंट की हानि हुई दूसरी घड़ी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह हजार रुपये को बाईस प्रतिशत की वार्षिक दर पर एक वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज पर वार्षिक रूप से संयोजित पर ऋण पर दिया जाता है। यदि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से संयोजित किया जाए तो कितना अधिक ब्याज प्राप्त होगा। यहाँ पर देखिए तो एक वर्ष का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज इक्वल होता है, सेम होता है, लेकिन यहाँ पर अर्धवार्षिक जब गणना करेगा तो यहाँ पर टाइम हो जाएगा दो, तो दो वर्ष की चर्चा कर रहा है और रेट हाफ हो जाएगा। यहाँ पर बाईस की जगह यहाँ पर आधा करेंगे, बाईस का हाफ हो जाएगा ग्यारह परसेंट, रेट होगा ग्यारह। तो देखिए आपको फार्मूला एक पता होगा, जब दोनों का अंतर निकालेंगे साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का, एक वर्ष का साधारण ब्याज दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दो वर्ष का, तो डिफरेंस इक्वल टू होता है principal into rate upon hundred power में यहाँ पर टू। तो देखिए यही डिफरेंस यहाँ पर फाइंड हो जाएगा। प्रिंसिपल सत्रह हज़ार रुपये है तो यहाँ पर लिखेंगे सत्रह हज़ार इंटू रेट की वैल्यू यहाँ पर ग्यारह होगी, क्योंकि दो टाइम यहाँ पर दो दिया हुआ है, दो छमाही बनेंगे। तो देखिए यहाँ पर ग्यारह बट्टे लिखेंगे सौ और इंटू लिखेंगे ग्यारह बट्टे सौ। तो यहाँ से तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। ग्यारह का वर्ग होता है एक सौ इक्कीस। अब सत्रह से जब गुणा करेंगे एक सौ इक्कीस से तो यहाँ पर फाइंड होगी वैल्यू दो हज़ार संतावन। तो यह कि फिर इकाई यहाँ पर चेक कर लेंगे, सत्रह एकम सत्रह की सात, एक ही ऑप्शन भी इकाई में सात है, तो दो हज़ार संतावन बटे में दस है, तो यहीं से वैल्यू हो जाएगी दो सौ पाँच पॉइंट सात। यही आंसर होगा, ये डिफरेंस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिएगा सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन है। ये सवाल दो हिस्सों में डिवाइड है। पहला हिस्सा पहले सॉल्व करेंगे, तो ब्रैकेट में देखिए तीन दूनी छः, छः तीस से तीस में छः से भाग करने पर छः पंचे तीस, पाँच प्राप्त होगा और पाँच में दो जोड़ेंगे तो यहाँ पर सात प्राप्त हो जाएगा। नेक्स्ट, एक निश्चित धनराशि पर तीन बटे दो वर्ष और सात बटे दो वर्ष के लिए बारह प्रतिशत की वार्षिक दर पर साधारण ब्याजों के बीच का अंतर उन्नीस सौ बीस रुपये है, तो वह धनराशि कितनी होगी। यहाँ पर देखिए ब्याज यदि फाइंड करना हो परसेंट में तो रेट और टाइम का मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए पहले गुणा करेंगे रेट का इस टाइम से, तो देखिए ब्याज प्राप्त हो जाएगा सात बटे दो गुणे बारह, ये परसेंट में होगा, ये ब्याज प्राप्त हो गया। और सेकेंड टाइम यहाँ पर दिया हुआ तीन बटे दो, तो माइनस तीन बटे दो इंटू करेंगे यहाँ पर बारह, और ये भी परसेंट में फाइंड होगा, ये परसेंट में ही फाइंड होगा। और दोनों ब्याजों का अंतर यहाँ पर दिया उन्नीस सौ बीस। तो यहाँ पर देखिए दो एक कम दो, दो छक्का बारह, तो छः सते बयालीस, बयालीस परसेंट और माइनस यहाँ पर दो छक्का बारह, छः त्रिक अठारह, अठारह परसेंट, इन दोनों का अंतर यहाँ पर उन्नीस सौ बीस है। तो अब देखिए दोनों को जब घटाएंगे तो बारह में आठ घटाएंगे चार, तीन में घटाएंगे दो, चौबीस परसेंट की वैल्यू यहाँ पर दिया है एक सौ बानवे।
सॉरी उन्नीस सौ बीस। आपको फाइंड करना है धनराशि। धनराशि हमेशा होती है हंड्रेड परसेंट, अर्थात सौ परसेंट की वैल्यू फाइंड करना है। तो देखिए चौबीस से कम चौबीस, चौबीस अट्ठे एक सौ बानवे होता है, तो एक परसेंट की वैल्यू अस्सी है, सौ परसेंट की फाइंड करना है तो सौ इंटू अस्सी करेंगे तो यहाँ पर आठ हज़ार रुपये धनराशि हो जाएगी। इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्याम किसी काम का तीन बटे पाँच भाग दस दिनों में पूरा कर सकता है। देखिए यहाँ पर श्याम किसी काम का तीन बटे पाँच भाग दस दिन में करता है, तो टोटल कितने दिन में करेगा, तो पाँच धाम पचास और बटे में जाएगा तीन, अर्थात कुल काम करेगा टोटल काम पचास बटे तीन दिनों में। अब आगे कह रहा है कि राखी श्याम से एक दशमलव पाँच गुना कुशल है, डेढ़ गुना का मतलब यहाँ पर एक दशमलव पाँच का मतलब डेढ़ होता है, अर्थात तीन बटे दो। तो इफिशियंसी यदि लिखे यहाँ पर कार्य क्षमता राखी और यहाँ श्याम, यहाँ पर राखी और श्याम की कार्य क्षमता का अनुपात बनाएंगे तो राखी श्याम से डेढ़ गुना कुशल है, तो अर्थात तीन बटे दो, डेढ़ का मतलब होता है तीन बटे दो, यहाँ पर तीन अनुपात दो, ये इफिशियंसी हो जाएगी दोनों की। तो अब यहाँ पर देखिए श्याम अकेले किसी काम को पचास बटे तीन दिन में पूरा करता है और श्याम की इफिशियंसी कार्य क्षमता दो है, तो दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर टाइम लिख लेते हैं पाँच बट पचास बटे तीन, तो efficient into time, efficiency into time equal to होता है टोटल वर्क। मल्टीप्लाई करेंगे तो पचास दूनी सौ और बटे तीन, यहाँ टोटल वर्क हो जाएगा सौ बटे तीन, ये टोटल वर्क हो जाएगा, यहाँ से फाइंड कर लेंगे। अब कह रहा कि राखी अकेले उसी काम को कितने दिनों में पूरा करेगी, तो जब राखी का आपको फाइंड करना होगा तो राखी की इफिशियंसी तीन है, टोटल वर्क यहाँ पर दिया है सौ बटे तीन, तो सौ बटे तीन और डिवाइड करेंगे राखी की इफिशियंसी तीन से, तो देखिए तीन का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे तो नौ हो जाएगा, अर्थात सौ बटे नौ दिन में राखी अकेले काम को पूरा करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, ये सवाल तीन हिस्सों में डिवाइड है। पहला हिस्सा यहाँ सॉरी पहला हिस्सा हो गया, दूसरा हिस्सा हो गया, ये तीसरा हिस्सा, तीनों हिस्से अलग अलग सॉल्व करेंगे तो पच्चीस चौको सौ, पहले मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ सौ आएगा, फिर माइनस बाईस में ग्यारह से भाग करेंगे तो यहाँ पर दो आएगा, दो इंटू सात करेंगे दो सत्ते चौदह, माइनस चौदह प्लस यहाँ पर चार और तीन का गुणा करेंगे चार तीन बारह। देखिए यहाँ पर सौ में जब चौदह घटाएंगे तो यहाँ पर छियासी प्राप्त होगा और छियासी में जब बारह जोड़ेंगे तो अंठानवे होगा। इसका ऑप्शन थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट टॉम और जेरी मिलकर एक घर को नौ दिनों में पेंट कर सकते हैं। यदि टॉम अकेले उसी घर को पंद्रह दिनों में पेंट कर सकता है तो जेरी अकेले उस घर को कितने दिन में पेंट करेगी। देखिए जेरी का अकेले का यहाँ पर पूछ रहा है तो हमेशा देखिए नौ और पंद्रह का पहले ऊपर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, इसका शॉर्टकट तरीका है, नीचे पंद्रह माइनस नौ दोनों का डिफरेंस। अब पंद्रह में नौ घटाएंगे तो छः प्राप्त होगा, कैंसिल आउट करेंगे तीन से, तीन दूनी छः, तीन पच्चीस पंद्रह, तो देखिए यहाँ पर नौ पना पैंतालीस, पैंतालीस और बटे में यहाँ पर दो रहेगा। जेरी अकेले पैंतालीस बटे दो दिन में काम को पूरा करेगी। नेक्स्ट।
यदि रमन अपनी सामान्य चाल की 30 प्रतिशत कम चाल, यहाँ पर कम चाल से यात्रा करता है, तो जब 100 में 30 घटाएंगे तो वैल्यू बचेगी 70 परसेंट। सत्तर परसेंट का मतलब सत्तर बटे सौ हुआ, तो यहाँ पर सात बटे दस। अब यहाँ पर स्पीड के यहाँ पर रेशियो बनेगा सात अनुपाते दो, सॉरी सात अनुपाते दस। सामान्य चाल दस थी लेकिन चलता है तीस परसेंट कम, अर्थात सात से चलता है। अब यहाँ पर देखिएगा कह रहा कि वह तो वह पंद्रह मिनट देरी से पहुँचता है, उसके द्वारा लिया जाने वाला सामान्य समय कितना है। तो स्पीड और टाइम का रेशियो अपोजिट होता है। स्पीड सात रेशियो दस है तो टाइम हो जाएगा दस रेशियो सात, यहाँ पर अनुपात बनेगा दस अनुपात सात। अब देखिए यहाँ पर अनुपात में अंतर है तीन का, और यही तीन बराबर दिया है प्रश्न में पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट देरी से। तो जब एक अनुपात का यहाँ पर फाइंड करेंगे तो तीन एक कम तीन, तीन पच्चीस पंद्रह, एक अनुपात की वैल्यू पाँच मिनट। लेकिन आपको सामान्य समय फाइंड करना है तो सामान्य समय है सात अनुपात में, तो सात अनुपात की निकालना है तो सात पना पैंतीस, पैंतीस मिनट यहाँ पर आएगा। पाँच से गुणा करेंगे, एक अनुपात की पाँच मिनट है, सात अनुपात की पैंतीस minute. Option number first correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर भी देखिए सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन है, दो हिस्सों में सवाल डिवाइड है। पहला हिस्सा लिखेंगे 625 बटे यहाँ पर 125, आपका मतलब यहाँ पर मल्टीप्लाई का सिंबल आएगा, फिर 45 बटे 225, फिर इसके बाद प्लस यहाँ पर देखिए दो सौ छप्पन बटे चौंसठ और डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई का सिंबल लगाएंगे तो इसका आंसर चेंज हो जाएगा, एक सौ छियानवे बटे हो जाएगा छप्पन। अब इसको देखिए कैंसिल आउट करते हैं तो एक सौ पच्चीस एक कम एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस, पैंतालीस एक कम पैंतालीस, पैंतालीस पंचे होता है दो सौ पच्चीस। अब पाँच से पाँच कैंसिल आउट तो यहाँ पर एक प्राप्त हुआ, ये प्लस है तो यहाँ पर लिखेंगे प्लस। फिर देखिए चौंसठ एक कम चौंसठ, चौंसठ चौको होता है दो सौ छप्पन और यहाँ पर देखिए चौदह से कैंसिल आउट करेंगे, यहाँ पर सॉरी चार एक कम चार, चौदह चौको छप्पन और चौदह का ये वर्ग होता है एक सौ छियानवे, तो यहाँ पर भी चौदह ही फाइंड होगा। फाइनली यहाँ चौदह प्राप्त हुआ तो चौदह और एक जोड़ेंगे तो पंद्रह इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक घनाकार कमरे में रखी जा सकने वाली सबसे लंबी छड़ की लंबाई आठ रूट तीन सेंटीमीटर है, तो घन का आयतन कितना होगा। तो यहाँ पर घन का आयतन फाइंड करना है। देखिए घन की लंबाई, छड़ की लंबाई आठ रूट तीन सेंटीमीटर है, तो घन की छड़ की लंबाई घन के विकर्ण के बराबर होती है। घन का विकर्ण होता है भुजा रूट तीन, अर्थात ए रूट तीन की वैल्यू दी है आठ रूट तीन, तो रूट तीन रूट तीन कैंसिल आउट तो भुजा हो गई आठ। अब आपको वॉल्यूम फाइंड करना है अर्थात आयतन, तो घन का आयतन होता है भुजा का क्यूब अर्थात ए क्यूब, ए की वैल्यू आठ है तो आठ का क्यूब करेंगे, आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह सेंटीमीटर क्यूब, यहीं पर इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कंपनी के आठ कर्मचारियों का औसत वेतन छह हजार डॉलर प्रति वर्ष है। यदि पहले चार कर्मचारियों का औसत वेतन पचपन सौ डॉलर है और अगले दो कर्मचारियों का औसत वेतन सात हज़ार डॉलर है, तो कंपनी के शेष कर्मचारी दो कर्मचारियों का औसत वेतन कितना होगा। तो आप ध्यान रखेंगे पहले आठ कर्मचारियों का औसत वेतन दिया है छः हज़ार डॉलर, तो कुल वेतन निकालना तो आठ इंटू छः हज़ार करेंगे, फिर माइनस यहाँ पर चार कर्मचारियों का वेतन दिया औसत वेतन और दो कर्मचारियों का औसत वेतन, तो चार दो छः कर्मचारियों का कुल वेतन यहाँ पर घटा देंगे। तो पहले प्रथम चार कर्मचारियों का औसत वेतन दिया है पचपन सौ, तो कुल वेतन निकालेंगे तो चार इंटू पचपन सौ करेंगे, प्लस अगले दो कर्मचारियों का दिया है सात हज़ार डॉलर, तो दो इंटू करेंगे सात हज़ार, और ये माइनस करने के बाद दोनों को और दो से डिवाइड कर देंगे, बचेंगे शेष दो कर्मचारियों का औसत वेतन। यहाँ पर इस तरह से फाइंड कर लेते हैं। तो आठ छंग अड़तालीस, यहाँ पर हो जाएगा अड़तालीस हज़ार माइनस, सॉरी एक जीरो और आएगा, माइनस यहाँ पर पचपन चौको यहाँ पर दो सौ बीस होता है, एक दो जीरो और तो बाईस हज़ार और सात दूनी चौदह हज़ार, तो बाईस हज़ार और चौदह हज़ार जब जोड़ेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा छत्तीस हज़ार। तो यहाँ पर छत्तीस हज़ार आपको माइनस कर लेना है, छत्तीस हज़ार माइनस करके दो से डिवाइड करेंगे, तो जब माइनस करेंगे अड़तालीस हज़ार में छत्तीस हज़ार तो वैल्यू बचेगी बारह हज़ार, और डिवाइड बाई टू तो यहाँ पर दो एक कम दो, दो छक्का बारह, तो शेष दो कर्मचारियों का औसत वेतन छः हज़ार डॉलर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मेज पचासी सौ रुपये में खरीदी जाती है और आठ हज़ार रुपये में बेची जाती है, तो हानि प्रतिशत कितना होगा। देखिए पचासी सौ में खरीद करके और आठ हज़ार में बेची जाती है, तो यहाँ पर पहले रेशियो फाइंड कर लेंगे सीपी और एसपी का। तो देखिए यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट, फिर पाँच से कैंसिल आउट करेंगे तो सत्रह बार जाएगा, पाँच से कैंसिल आउट करेंगे सोलह बार। तो देखिए हानि हो रही है यहाँ पर एक की, लेकिन हमेशा सीपी पर होती है, तो जब परसेंट फाइंड करना होगा तो एक बटे सत्रह इंटू करेंगे हंड्रेड। तो देखिए सत्रह से कैंसिल आउट करेंगे, सत्रह पना पचासी, पाँच पॉइंट समथिंग आएगा, तो एक ही ऑप्शन दिया हुआ है आठ आठ, या फिर यहाँ पर एक बटे सत्रह की वैल्यू होती है पाँच दशमलव आठ आठ, इसको याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ से हिंदी के ट्वेंटी क्वेश्चंस कवर करेंगे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे के अर्थ को सर्वश्रेष्ठ रूप से व्यक्त करता है। मुहावरा है देखिए टाट उलटना, इसका अर्थ होता है दिवाला निकलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो कोष्टक में दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का सही विकल्प नहीं है। कोष्टक में देखिए दिया है आवेदन, आवेदन का पर्यायवाची शब्द नहीं है आगाज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो कोष्टक में दिए गए शब्द के सही विलोम का सही विलोम शब्द है। तो यहाँ पर देखिए कोष्टक में दिया है निश्चल, इसका सही विलोम शब्द होगा छली। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में से गलत वर्तनी ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए वाक्य है राम तो एक सीधा साधा बच्चा है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर गलत वर्तनी होगा सीधा साधा, ये गलत वर्तनी है। नेक्स्ट, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तद्भव शब्द ज्ञात कीजिए। रेखांकित शब्द है अर्ध, अर्ध का तद्भव होता है आधा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से तीन विकल्प त्रुटियुक्त हैं, जबकि एक सही है, उस सही विकल्प का चयन करें। देखिए इसमें सही विकल्प है तुम्हें क्या चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए शब्द का पर्यायवाची ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर शब्द है चांदनी, चांदनी का पर्यायवाची शब्द है ज्योत्सना। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। वाक्य देखिए ईश्वर के अनेकों रूप हैं जिसे मानव नहीं जानता। यहाँ पर देखिए अनेकों की जगह होगा अनेक, ईश्वर के अनेक रूप हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे के अर्थ को सर्वश्रेष्ठ रूप से व्यक्त करता है। मुहावरा देखिए औंधे मुंह गिरना, इसका अर्थ होता है पराजित होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो कोष्टक में दिए गए शब्द के विलोम शब्द का सही विकल्प है। कोष्टक में देखिए शब्द दिया है चंचल, चंचल का विलोम होता है एकाग्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द ज्ञात कीजिए। वाक्यांश देखिए जो सुना हुआ ना हो, इसके लिए सार्थक शब्द है अश्रव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर शुद्ध वर्तनी है, भारत का राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तत्सम शब्द ज्ञात कीजिए। रेखांकित शब्द देखिए घर, घर का तत्सम शब्द होता है गृह। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो वाक्यांशों के लिए एक शब्द का विकल्प हो। वाक्यांश देखिए जिसे प्राप्त न किया जा सके, इसके लिए शब्द होगा अप्राप्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो रिक्त स्थान के लिए सही शब्द वाला विकल्प हो। देखिए वाक्य है भारत प्राचीनतम संस्कृति का देश है जहां दान पुण्य को रिक्त स्थान का अनिवार्य अंग माना गया है। तो यहाँ पर उचित शब्द होगा जीवन मुक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए गद्य में कुछ शब्द छोड़ दिए गए हैं और प्रत्येक रिक्त स्थान के लिए चार विकल्प दिए गए हैं। इन चारों में से कौन सा विकल्प रिक्त स्थान की पूर्ति करेगा। यहाँ पर देखिए गद्य को रीड करेंगे पहले, तो देखिए रिक्त स्थान स्टार्टिंग में ही है, तो आप विकल्प का सहारा लेंगे यहाँ पर। तो शरीर यहाँ पर होगा, शरीर में रीढ़ की हड्डी की जो भूमिका है वही संसद में रिक्त स्थान की है। तो यहाँ पर देखिए सेकंड विकल्प, यहाँ पर विकल्प का सहारा लेते हुए फिल करेंगे सेकंड रिक्त स्थान में महिलाओं। देखिए संसद में महिलाओं की है, संसद का ढांचा महिलाओं पर रिक्त स्थान है, तो यहाँ पर देखिए थर्ड नंबर में फिल करेंगे निर्भर, यहाँ पर होगा निर्भर है। भारत दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है, लेकिन भारतीय अर्थव्यवस्था का रिक्त स्थान यहाँ पर देखिए चौथे नंबर पर भरेंगे विकल्प से विकास। विकास मुख्य तौर पर महिलाओं से ही, यहाँ पर फाइव नंबर में देखिए रिक्त स्थान पर फिल होगा संचालित, यहाँ पर होगा महिलाओं से ही संचालित है। तो इस तरह से टोटल 80 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं। आपको ऑल questions paper चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट बना हुआ है। साथ ही साथ टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर प्रत्येक वीडियो का लिंक उपलब्ध करवा दिया जाता है।